हैप्पीनेस हमें कुछ मेहनत करने से मिलती है और प्लेजर बैठे बैठे मिलता है। फियर इंस्टिंक्ट का मतलब है जब हम सक्सेस की चाहत से ज्यादा फेल्योर से डर जाएं। आपको जिंदगी में कैसे लोग मिलेंगे, ये आपका मकसद तय करता है। हेलो ब्रेन बुक आर्मी, स्वागत है आपका ब्रेन बुक चैनल में, जहां पर आप देख सकते हैं chapter wise complete book summaries. आज का ये वीडियो Factfulness बुक पर आधारित है, जिसे Hans Rosling ने लिखा है, जिसमें आप सीखेंगे कि कैसे समाज ने हमारे दिमाग में चीजों को लेकर गलत सोच बना रखी है, जिसकी वजह से हम फैक्ट्स को कभी जान ही नहीं पाते। ये फैक्ट्स वो सच्चाई है जो हमें पता होनी चाहिए। राइटर इस बुक में बताते हैं कि आप समाज की झूठी चीजों से कैसे बाहर आ सकते हैं। रॉसलिंग जब कई लोगों से मिले तो उनसे बात करने पर उन्हें पता चला कि उन लोगों की सोच सफलता या पैसों को लेकर सही नहीं है, इसलिए उन जैसे लोगों को सफलता और ज्यादा पैसे कमाने के बारे में सिखाने के लिए राइटर ने ये बुक लिखी। दोस्तों, इससे पहले कि आप इस वीडियो में बताई जा रही अनमोल जानकारी में खो जाएं, मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपके अपने चैनल ब्रेन बुक पर मैं आपके लिए लाइफ चेंजिंग और इंस्पायरिंग books की कंप्लीट बुक समरीज लेकर आता हूं। तो अगर आपने अभी तक ब्रेन बुक को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल बटन भी दबा दें ताकि आप देख सकें इन वीडियोस को सबसे पहले। इस वीडियो के एंड में मैं बताए गए सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को दोबारा दोहराऊंगा ताकि इस वीडियो में बताई गई बातें आपको आसानी से याद रहें। तो इस वीडियो को अंत तक देखना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले चैप्टर से। Chapter one, gap instinct. Writer इस चैप्टर में बताते हैं कि जब हम दो लोगों या लोगों के ग्रुप को किसी आधार पर कंपेयर करने लगते हैं तो वो गैप कहलाता है, और तुलना करके उन्हें उनका गैप बताते हैं तो उसे गैप इंस्टिंक्ट कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए, जब आप एक रिक्शे वाले को छोटा मानते हैं और बिजनेसमैन को बड़ा, तो आप अपने मन में दोनों के बीच गैप बना रहे होते हैं। लेकिन असल में वो बिजनेसमैन भी एक इंसान है और वो रिक्शे वाला भी, तो भला दोनों में गैप कैसा? दोस्तों, ये तो हो गया वो गैप जो आप लोगों को बताते हैं। दूसरे टाइप में इंसान खुद को जब किसी से कंपेयर करता है तो उसके मन में भी गैप आ जाता है। जैसे राइटर बताते हैं कि 50% लोग पहले से ही अपने काम को काम मानते हैं और दूसरों के लिए काम करते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि उन्होंने कभी भी अपने बारे में सोचने की कोशिश नहीं की, इसलिए अपने मन में उन्होंने अपने आप को दूसरों से कंपेयर करके गैप बना लिया, जो कहता है कि तुम ये नहीं कर सकते। और अगर कुछ लोगों ने इस 50% की भीड़ से निकलकर कुछ अलग करने की सोची भी, तो उनको समाज ने कंपेयर करके उनके मन में गैप बनाकर पीछे रोक दिया। राइटर बताते हैं कि दुनिया के केवल 9% लोग कम इनकम वाले देशों में रहते हैं और अगर पिछले कुछ सालों में देखा जाए तो इन कम इनकम वाले देशों ने अच्छी आमदनी वाले देशों से ज़्यादा तेज तरक्की की है। ऐसा इसलिए हो पाया क्योंकि उन्होंने अपने आप को कंपेयर नहीं किया और ना ही अपने लोगों को किसी से कम माना। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि वो कभी भी समाज की नेगेटिव बातों में नहीं आए, इसलिए वो ज़्यादा फोकस से मेहनत कर पाए और ज़्यादा प्रोग्रेस कर पाए, जिसमें हमारा प्यारा देश भारत और दुबई जैसे देश इसका रियल लाइफ एग्जाम्पल हैं। तो इस चैप्टर के ज़रिए राइटर ये सिखाते हैं कि आप अपनी तुलना कभी भी किसी से ना करें, कभी किसी से अपने आप को कम ना मानें और अपनी काबिलियत का इस्तेमाल करते हुए आगे बढ़ने पर ध्यान दें। Chapter two, the negativity instinct. इस चैप्टर में राइटर ने बताया है कि कैसे हमारा सबकॉन्शियस माइंड हमेशा बुरी चीजों को अच्छी चीजों से ज्यादा नोटिस करता है। वो कहते हैं कि आप एक बच्चे को मोबाइल दे दें और कुछ मत कहें, आप देखेंगे कि वो अपने आप ही उसे चलाना सीख जाएगा और अच्छी चीजों से पहले बुरी चीजों को अट्रैक्ट करेगा। इसमें हम इंसान कुछ नहीं कर सकते क्योंकि ये सब कुछ नेचुरल है। हम हमेशा बुरी या ज्यादा आरामदायक चीजों को पहले करते हैं और अच्छी चीजों को बाद में। राइटर बताते हैं कि जब भी हम किसी बुरी चीज को देखते हैं तो हमारा दिमाग उसकी तरफ अट्रैक्ट होने लगता है और बाकी सब बातें छोड़कर बस उसी चीज पर ध्यान देने लगता है। और वहीं जब हम अच्छी चीजों को देखते हैं तो हमारा दिमाग उन पर से हटने लगता है और मन बेचैन होने लगता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इंसानी दिमाग की नेचुरल टेंडेंसी ऐसी है कि ये हमेशा से आसान चीजों को अट्रैक्ट करता है और बुरी चीजें अक्सर आसान होती हैं। आसान चीजों में हमें ज्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती और इनाम भी बहुत जल्दी मिल जाता है। वही जब हम कोई अच्छा काम करते हैं तो हमें बुरे काम से कहीं ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है और उसके रिजल्ट्स भी काफी देर बाद मिलते हैं। लेकिन दोस्तों, हमें ये समझना होगा कि आसान रास्ता कभी भी सही रास्ता नहीं होता और सही रास्ता कभी भी आसान नहीं होता, इसलिए सही रास्ते का चुनाव करें। यहाँ पर राइटर प्लेजर और हैप्पीनेस की भी बात करते हैं। वो हमें कहते हैं कि हमें प्लेजर और हैप्पीनेस के बीच का अंतर समझना होगा। प्लेजर एक शॉर्ट टर्म हैप्पीनेस है जो हमें किसी भी काम से मिल जाता है, लेकिन ज्यादातर वो काम बुरे ही होते हैं और हम प्लेजर को तब फील करते हैं जब हमारा मन हमारे दिमाग के ऊपर जीत हासिल कर लेता है। जैसे कि आपको पता है कि एक्सरसाइज करने से आपकी बॉडी हेल्दी और फिट रहेगी। सुबह कसरत करने के टाइम आपका दिमाग कहता है कि उठो और एक्सरसाइज करो, लेकिन आपका मन कहता है कि नहीं, आराम कर लो। और ऐसे में जब आप अपने मन की सुनने लगते हैं तो आपको प्लेजर मिलता है। लेकिन दोस्तों, प्लेजर सिर्फ थोड़ी देर के लिए ही मिलता है। आप अलार्म बंद करके दोबारा सोने चले जाएंगे और आपको प्लेजर मिल जाएगा, लेकिन जब आप सोकर उठेंगे तो आपको लगेगा कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था।
और आपको पछतावा होगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो आपको मिला वो प्लेजर था, ना कि हैप्पीनेस। वहीं दूसरी तरफ अगर आप अपने मन को शांत करके अपने दिमाग की सुनते हैं और एक्सरसाइज करने को तैयार हो जाते हैं तो कुछ देर तो आपको अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन जब आप एक्सरसाइज खत्म कर चुके होंगे तो आप पूरा दिन खुश रहेंगे, क्योंकि ये हैप्पीनेस है और हैप्पीनेस हमेशा लंबे समय तक होती है। हैप्पीनेस हमें कुछ मेहनत करने से मिलती है और प्लेजर बैठे-बैठे मिलता है। इसलिए राइटर कहते हैं कि हमें हमेशा हैप्पीनेस के लिए काम करना चाहिए, ना कि प्लेजर के लिए, क्योंकि अगर हम प्लेजर के लिए काम करेंगे तो हम जीवन में कभी भी सक्सेसफुल नहीं हो पाएंगे और हैप्पीनेस के लिए करेंगे तो आज ही अंदर से सुकून और अच्छा महसूस करेंगे और आने वाले समय में भी खुश रहेंगे। Chapter three, the straight line instinct. दोस्तों, स्ट्रेट लाइन इंस्टिंक्ट एक एक्सपेक्टेशन है, यानी कि एक सोच है या किसी से उम्मीद है जो हम अपने आप से रखते हैं। यहाँ पर स्ट्रेट लाइन का मतलब कोई रेखा से नहीं है, बल्कि इसका मतलब हमारे जीवन से है। हम हमेशा अपने आप से ये उम्मीद रखते हैं कि हम जो भी काम करेंगे वो अच्छा चलेगा और सब कुछ अच्छा ही होगा और हम जल्दी सक्सेसफुल हो जाएंगे। इस सोच को मिटाने के लिए राइटर इस चैप्टर को लिखते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताते हैं। राइटर कहते हैं कि सक्सेस किसी के हाथ में नहीं है। आप ये नहीं कर सकते कि मैं दो साल में सक्सेसफुल हो जाऊंगा या चार साल में सफल हो जाऊंगा। अगर आप सक्सेस के लिए काम कर सकते हैं और अगर आप हर काम अपनी पूरी लगन, अपनी पूरी मेहनत और मन से करेंगे तो हम बहुत जल्दी सक्सेसफुल हो जाएंगे। लेखक बताते हैं कि जब उन्होंने बुक लिखना शुरू किया था तो उनकी पहली किताब बेस्ट सेलर बुक नहीं बनी थी। उन्होंने लाइन से तीन चार किताबें लिखीं और फिर उनकी बुक बेस्ट सेलर बनना शुरू हुई। ऐसा इसलिए हो पाया क्योंकि उन्होंने लगातार मेहनत और कंसिस्टेंसी से अपनी हर एक बुक को लिखा, जिसकी वजह से आज उनकी books बेस्ट सेलर हैं। राइटर बताते हैं कि मेहनत हर कोई करता है, लेकिन हर कोई लगातार मेहनत नहीं कर पाता। अगर आप लगातार मेहनत कर सकते हैं तो इसका मतलब है आप जरूर सफल होंगे। वो बताते हैं कि जब भी आप कोई नया काम शुरू करेंगे, चाहे वो बिजनेस हो या कोई जॉब हो, आपको अचानक से सफलता नहीं मिलेगी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये कभी भी सीधी तरह से नहीं मिलेगी। हो सकता है कि शुरुआत में आपके पेरेंट्स आपको सपोर्ट ना करें। शुरुआत में शायद आपके पास इतने पैसे ना हो कि आप बिजनेस कर सकें। कभी आपका बिजनेस बहुत अच्छा चलेगा, कभी थोड़ा बेकार चलेगा, कभी आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट होगा, कभी आपको प्रॉफिट नहीं होगा। लेकिन आप लगातार मेहनत करना ना छोड़ें। अगर आप लगातार मेहनत करते रहते हैं तो आपका बिजनेस सच में चलेगा और आपको प्रॉफिट भी होगा। Chapter four, the fear instinct. दोस्तों, फियर इंस्टिंक्ट का मतलब है जब हम सक्सेस की चाहत से ज़्यादा फेलुअर से डर जाएं, यानी कि हम काम करने की चीज़ों से ज़्यादा डरावनी चीज़ों पर ध्यान देने लग जाएं। राइटर कहते हैं कि सक्सेस एक आसान चीज़ नहीं है, ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है और ज़रूरी चीज़ें आमतौर पर मुश्किल ही होती हैं, लेकिन जब हम उन चीज़ों को लेकर अपने मन में डर बिठा लेते हैं तो वो नामुमकिन हो जाती हैं। राइटर इस डर को एक एग्जाम्पल की मदद से समझाते हैं। वो कहते हैं, मान लीजिए आपको एक नदी के ऊपर से छलांग लगानी है। वो नदी इतनी बड़ी भी नहीं कि आप उस पर छलांग ना लगा सकें, लेकिन अगर उस समय आपको कोई बोल दे कि क्या होगा अगर आप इसके अंदर गिर जाएं, डूब जाएं, तब आपके मन में शायद डर आ जाएगा और आप शायद छलांग नहीं लगाएंगे। ठीक उसी तरह ये चीजें हमारे सक्सेस पर भी लागू होती हैं। अगर आप कोई बिजनेस करना चाहते हैं या फिर जॉब करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप अपने फैसले सोच समझ कर लीजिए और एक बार डिसीजन लेने के बाद उसके ऊपर लगातार मेहनत करना शुरू कर दें। आप अपना ज़्यादातर समय ये सोचने में लगाएं कि मैं क्या करूं कि जिससे मेरा बिजनेस आगे बढ़े, ना कि ये सोचने में लगाएं कि अगर मैं ये नहीं कर पाया तो क्या करूंगा। इससे आपकी एनर्जी खत्म होगी और आपके अंदर नेगेटिविटी आएगी। राइटर इस सिचुएशन से निकलने के कुछ पॉइंट बताते हैं, आइए इन्हें समझें। पहला, ज्यादा सोचना बंद कर दीजिए। एक बार फैसला सोच समझ कर लीजिए और फिर उस पर लगातार मेहनत कीजिए। दूसरा, अपने फील्ड के टॉप के लोगों को देखिए और उन्हें फॉलो कीजिए। तीसरा, एक कोच या मेंटर ढूंढिए जो पहले से आपके फील्ड में हो और आपको गाइड कर सके। चौथा, अच्छी किताबें पढ़िए और मोटिवेशनल वीडियो देखिए ताकि आप हमेशा पॉजिटिव रहें। पांचवा, जिन लोगों की बातें आपको अच्छी ना लगती हों उनसे दूरी बनाएं। दोस्तों, जीवन में सफल होने के लिए जो दो और बातें मैंने how not to be wrong की book summary Kuku FM app पर सुनते हुए सीखी हैं, वो ये हैं कि पहला, मैथमेटिक्स की कैलकुलेशंस कॉमन सेंस पर बेस्ड होती हैं, इसलिए मैथ्स उससे ज्यादा उपयोगी है जितना हम सोचते हैं। और दूसरा, प्रोबेबिलिटी यानी संभावना और रिस्क यानी जोखिम दो अलग-अलग चीजें हैं। तीसरा लेसन जानने के लिए आप कुकू एफएम ऐप इंस्टॉल कर how not to be wrong की बुक समरी सुन सकते हैं। पेरेंटिंग टिप्स की तलाश में पत्नी से लेकर बिजनेस और फाइनेंस टिप्स की तलाश करने वाले पति तक, फिटनेस के प्रति जागरूक भाई बहनों से लेकर अपनी मेंटल और फिजिकल फिटनेस में सुधार की तलाश में यूथ तक, हर फैमिली मेंबर को लाइफ में ग्रो करने के लिए नॉलेज की जरूरत होती है और ये नॉलेज आपको मिलती है कुकू एफएम के ऑडियो शोज में। और हम चाहते हैं आपके हर फैमिली मेंबर के पास हो नॉलेज का अनलिमिटेड एक्सेस। इस ऐप की सालाना सब्सक्रिप्शन तीन सौ निन्यानवे रुपए है, पर अगर आप घर 50 कोड को यूज करते हैं तो आपको मिलेगा 50% डिस्काउंट।
यानी कि अब आपकी सालाना सब्सक्रिप्शन सिर्फ एक सौ निन्यानवे रुपए की होगी, जो कि रोज के एक रुपए से भी कम है। याद रखें, ये स्पेशल 50% डिस्काउंट सिर्फ 19 जून तक ही वैलिड है, तो देर मत कीजिए और इस स्पेशल डिस्काउंट का फायदा उठाकर अपनी लाइफ में एक जादुई बदलाव लाएं। आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाकर कुकू एफएम ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। चैप्टर पाँच, ओवरवर्क। दोस्तों, राइटर बताते हैं कि जोश और जुनून हमारे काम में दिखना चाहिए, लेकिन कभी-कभी ये जोश और जुनून हमारे लिए भारी पड़ सकता है। लेखक बताते हैं कि जब मैं पहले शुरुआती दिनों में कोई बुक लिखने जाता था तो एक दिन में दो-दो तीन-तीन चैप्टर्स लिख दिया करता था, जिसकी वजह से उनके अंदर दूसरे दिन का जोश खत्म हो जाता था और वो बहुत जल्दी उस काम में थक जाते थे और इसके साथ-साथ उनकी बुक के कंटेंट पर भी इसका फर्क दिखने लगा। फिर लेखक को समझ आया कि हम कभी-कभी जोश में बहुत ज़्यादा काम करने लग जाते हैं, जिसकी वजह से उस काम की क्वालिटी घट जाती है। इसके लिए राइटर ने एक दिन में सिर्फ एक चैप्टर लिखना शुरू किया। इसकी वजह से उनकी बुक का कंटेंट अच्छा होता गया और आज उनकी कई सारी books बेस्ट सेलर हैं। लेखक कहते हैं कि जितना ज़रूरी काम को करना है, उतना ही ज़रूरी आराम करना भी है। कभी-कभी हम जोश के कारण अपने काम को ज़रूरत से ज़्यादा करने लग जाते हैं, जिसकी वजह से हमारा मन उस काम से ऊब जाता है। इस सिचुएशन से निपटने के लिए राइटर कुछ पॉइंट्स बताते हैं, आइए उन्हें समझते हैं। पहला, ट्वेंटी टेन रूल। इस रूल में आप कोई भी काम 20 मिनट तक लगातार कीजिए, इसके बाद 10 मिनट तक ब्रेक लीजिए और फिर इसको दोहराएं। इससे आपका मन भी नहीं ऊबेगा और आप फ्रेश भी फील करेंगे और आप अपने काम को दोगुनी एनर्जी के साथ दोबारा शुरू कर सकेंगे। दूसरा, एक समय पर एक ही काम करें। तीसरा, अपने काम से हफ्ते में एक दिन का ब्रेक लें और इस ब्रेक में नई-नई जगह घूमने जाएं और अपना माइंड फ्रेश करें। पांचवा, अपने काम को दो से तीन पार्ट्स में बांट लें ताकि वो आपको बोझ ना लगे और आसानी से उसे कर सकें। Chapter six, the polarisation instinct. इस चैप्टर में लेखक बताते हैं कि कभी-कभी हम दुनिया को जानने के चक्कर में कई बार अलग-अलग तरह के लोगों की संगति में आ जाते हैं, जिसकी वजह से हमारा स्वभाव भी उनकी तरह हो जाता है और वो हमें अपने जैसा बना देते हैं। इस प्रोसेस या प्रक्रिया को पोलराइजेशन कहते हैं। राइटर कहते हैं कि पोलराइजेशन कई मायनों में अच्छा भी है और कई मायनों में बुरा भी है। अगर हम अच्छे लोगों से अट्रैक्ट हो रहे हैं, उनकी बातें सुन रहे हैं, उनको फॉलो कर रहे हैं, तो हम एक अच्छे व्यक्ति बनेंगे। वहीं अगर हम किसी बुरे व्यक्ति को देखकर उसकी बातें सुन रहे हैं, उससे प्रभावित हो रहे हैं, तो हम बुरे व्यक्ति बन जाएंगे। राइटर कहते हैं कि उनकी लाइफ में पोलराइजेशन का बहुत बड़ा महत्व है। जब उन्होंने किताब लिखना शुरू किया तो वो एक अच्छे राइटर के साथ बैठते थे।
उनकी बातें सुनते थे, जिसकी वजह से वो बहुत कुछ सीख पाए। इसी तरह अगर आप किसी फील्ड में आगे बढ़ना चाहते हैं तो उस फील्ड के लोगों को देखिए, उनके साथ बैठिए। अगर नहीं बैठ सकते हैं तो ऑनलाइन उनके वीडियोस तो ज़रूर देखें, उनके बारे में पढ़ें ताकि आप भी उनकी तरह बन सकें और एक दिन उन्हीं की तरह सफल हो सकें। यहाँ पर लेखक बहुत अच्छी बात कहते हैं। वो कहते हैं कि आपको जिंदगी में कैसे लोग मिलेंगे, ये आपका मकसद तय करता है। अगर आप एक अच्छे मकसद से बाहर निकलते हैं तो आपको अच्छे लोग ही मिलेंगे। अगर आप एक बुरे मकसद से बाहर निकलते हैं तो आपको हमेशा बुरे लोग ही मिलेंगे। इसलिए आपका लक्ष्य हमेशा अच्छा होना चाहिए ताकि आप उसी तरह के लोगों से मिलें और एक अच्छे इंसान बन जाएं। साथ ही लेखक ये भी बताते हैं कि जिंदगी में अगर आप कभी बुरे लोगों की संगति में पड़ जाएं तो जितना जल्दी हो सके उससे बाहर निकलें। दोस्तों, यहाँ पर बुरे लोगों की संगति से मतलब खाली बुरे लोगों से नहीं है। यहाँ पर वो लोग भी आते हैं जो आपके मन में नेगेटिव बातें भर रहे हैं या फिर आपसे नेगेटिव बातें करते जा रहे हैं, जिसकी वजह से आप भी उन्हीं की तरह सोचने लगे हैं। ऐसे लोग बहुत खतरनाक होते हैं। वो खुद की लाइफ तो खराब कर ही चुके हैं, साथ ही साथ आपकी भी कर देंगे। इसलिए जितनी जल्दी हो सके आप उनकी संगति से दूर हो जाएं और अपने आप को एक अच्छी संगति में डालें और एक अच्छे इंसान बनें। Chapter seven, the destiny instinct. दोस्तों, इस चैप्टर में राइटर बताते हैं कि हमारी लाइफ में डेस्टिनी यानी किस्मत का कितना बड़ा रोल है। वो कहते हैं कि उनकी नज़र में इस दुनिया में किस्मत का बहुत बड़ा रोल नहीं है। किस्मत भी उन्हीं का साथ देती है जो मेहनत करते हैं। वो कहते हैं कि उन्हें आज तक लाइफ में जो कुछ भी मिला है उनकी मेहनत से मिला है, इसमें उनकी किस्मत का कोई रोल नहीं था। उन्होंने जितनी मेहनत की उनको आज तक उतना ही मिला। और राइटर भी हमें यही सिखाना चाहते हैं कि हमें हमेशा अपने काम पर ज़्यादा विश्वास रखना चाहिए, क्योंकि किस्मत हर किसी की अच्छी नहीं होती और ना ही किस्मत हर किसी का साथ देती है। राइटर बताते हैं कि हर किसी के जीवन में एक ऐसा समय आता है जब उन्हें कोई भी रास्ता नहीं दिख रहा होता। इतनी मेहनत करने के बाद भी उन्हें कोई रास्ता नहीं दिखता। ऐसी हालात में ज़्यादातर लोग हिम्मत हार जाते हैं या फिर अपनी किस्मत को दोष देने लग जाते हैं, लेकिन उन्हें इस समय कंसिस्टेंसी में विश्वास रखना चाहिए। कंसिस्टेंसी यानी लगातार वो काम करते रहना जो आप करते आ रहे हैं। भले ही आज उन्हें कोई रास्ता ना दिख रहा हो, लेकिन अगर वो मेहनत करते रहें तो एक ना एक दिन उन्हें सही रास्ता दिख जाएगा और सफलता मिल जाएगी। जो लोग किस्मत का बहाना देते हैं वो उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं, क्योंकि किस्मत जैसी कोई चीज़ होती ही नहीं। शायद दुनिया में ऐसे हजारों एग्जाम्पल हैं जिनकी लाइफ में हमसे कई ज़्यादा प्रॉब्लम्स थीं, लेकिन वो फिर भी सफल हुए और उन्होंने इतिहास रचा। इसलिए हमें हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क दोनों में विश्वास रखना होगा, क्योंकि हार्ड वर्क तो एक रिक्शे वाला भी करता है और हार्डवर्क एक बिजनेसमैन भी करता है, लेकिन दोनों की कमाई में जमीन आसमान का फर्क होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि रिक्शे वाला सिर्फ हार्डवर्क करता है और बिजनेसमैन हार्डवर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क भी करता है। हमें अपने जीवन में हमेशा एक प्लानिंग और स्ट्रेटजी के साथ चलना चाहिए ताकि कम समय में हम ज्यादा सफल हो सकें। जैसे कि हम सभी को पता है कि अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए मेहनत करना बहुत ज़रूरी है। इस मेहनत के तरीके को ऑथर ने थोड़ा आसान बना दिया है। उन्होंने इस तरीके को कुछ पॉइंट्स में बताया है। आइए उन पॉइंट्स को समझते हैं और इन्हें अपनी लाइफ में अपनाने की कोशिश करते हैं। पहला, अपनी प्रोग्रेस पर नजर रखें। राइटर कहते हैं कि जैसे बिना सेफ्टी के गहरे पानी में गोता लगाना समझदारी नहीं है, उसी तरह जब तक आप अपनी प्रोग्रेस पर नजर नहीं रखेंगे तब तक आप नहीं जान पाएंगे कि आप कितने पानी में हैं। इसलिए आप जो भी काम करें उस पर बारीकी से नजर रखने की कोशिश करें। एग्जाम्पल के लिए अगर आप हर दिन एक चैप्टर पढ़ते हैं तो आप ये देखते रहिए कि आपने हर रोज एक चैप्टर कितने दिन या कितने महीने तक पढ़ा। इससे आपको पता चलता रहेगा कि आप कितनी प्रोग्रेस कर रहे हैं। अगर आप पहले दिन चार घंटे पढ़ते हैं तो दूसरे दिन साढ़े चार घंटे पढ़िए, फिर पाँच घंटे पढ़िए। ऐसा करने से आप अपने आप को ट्रैक कर सकते हैं और पता लगा सकते हैं कि आप सही रास्ते पर हैं या नहीं। दूसरा, अपनी नॉलेज को बढ़ाते रहिए। दोस्तों, अगर आप जिंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं तो सबसे आसान तरीका है अपनी नॉलेज को बढ़ाते रहिए। यहाँ पर नॉलेज का मतलब सिर्फ स्कूल या कॉलेज की पढ़ाई से नहीं है। यहाँ पर नॉलेज का मतलब है आपको हर एक चीज की जरूरी थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए। अगर आपके पास कंप्यूटर है तो आपको कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए, आपको फाइनेंस की नॉलेज भी होनी चाहिए। इसके लिए आप बड़े-बड़े राइटर्स की बुक पढ़ सकते हैं जिससे कि आपको नॉलेज मिलती रहे। मोटिवेशनल कहानियां पढ़िए। आप हमेशा ही एक ही तरह की मेहनत से काम नहीं कर सकते। आपके अंदर जुनून और जिद जगाने के लिए मोटिवेशन बहुत जरूरी है। इसके लिए आप जिन भी तरह के लोगों को फॉलो करते हैं उनकी कहानियां, उनकी बायोग्राफी या उनके वीडियोस देखते रहें, जिसकी वजह से आपके अंदर भी उनके जैसे बनने की इच्छा पैदा हो और आप भी सफल हो सकें। Chapter eight, the blame instinct. इस चैप्टर में राइटर बताते हैं कि जब भी हमारे साथ कोई घटना होती है या हम अपनी लाइफ में किसी परेशानी में फंसते हैं तो सबसे पहले जो काम करते हैं वो ये है कि ब्लेम यानी इल्जाम लगाना। और ये बहुत सारे लोगों की सबसे बड़ी दिक्कत है कि वो कभी भी अपनी गलती नहीं देखते।
और जो भी उनके साथ प्रॉब्लम होती है उसके लिए वो ये ढूंढते हैं कि इसका जिम्मेदार कौन है। राइटर बताते हैं, अपने शुरुआती दिनों में जब वो किताब लिखने बैठते थे तो उनको कोई आइडिया नहीं आता था। वो कहते थे कि आज का मौसम अच्छा नहीं है, आज मैं बहुत थका हुआ हूँ। वो हमेशा अपने से बाहर की चीजों पर ब्लेम लगाते थे, लेकिन बाद में उन्हें समझ आया कि हमेशा गलती या दिक्कत हमारे अंदर ही होती है। इसके बाद से लेखक ने अपनी इस गलती को ढूंढा और उसके ऊपर काम करना शुरू किया। फिर जब भी उनका काम करके दिल भर जाता तो वो पाँच दस मिनट का ब्रेक लेते थे और फिर वापस काम करने आ जाते थे। राइटर ने अपने इल्जाम लगाने की आदत छोड़ दी और अच्छी तरह मन लगाकर किताबें लिखने लगे। राइटर बताते हैं कि इंसानी दिमाग कुछ इस तरीके से बना है कि जब भी वो हारता है या किसी के सामने उसे बेइज्जती महसूस होती है तो वो सबसे पहले अपने आप को बचाने का एक बहाना ढूंढता है। जैसे कि आपने अक्सर देखा होगा, छोटे बच्चे जब अक्सर क्लास में अच्छे नंबर नहीं ला पाते या फिर किसी चीज में हार जाते हैं तो हमेशा ये कहते हैं कि पेपर बहुत मुश्किल था। वो कभी भी ये नहीं कहते कि मैं ठीक से नहीं पढ़ा या मेरी मेहनत में कमी रह गई जिसकी वजह से मैं फेल हो गया। ऐसा इसलिए क्योंकि इंसान का दिमाग इस तरह से बना और काम करता है, लेकिन अगर हम इस तरह ही आगे चलते रहे तो हम ज्यादा दूर तक नहीं जा पाएंगे। इसलिए हमें हमेशा स्वीकार करना होगा कि हमारी लाइफ में जो भी प्रॉब्लम्स आई हैं उनमें कहीं ना कहीं हमारी गलती होती ही है। हमारा काम है उन गलतियों को ढूंढना, उनके ऊपर काम करना और उनको अपनी जिंदगी में दोबारा कभी ना दोहराना। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि इस वीडियो के अंत में मैं बताए गए सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को दोबारा दोहराऊंगा, तो चलिए सारे इंपॉर्टेंट बातों पर एक बार फिर से नजर डाल लेते हैं। जब भी आप कोई नया काम शुरू करें तो नेगेटिविटी या नेगेटिव लोगों से दूर रहें। हमारा जीवन कभी भी एक सीधी रेखा में नहीं चल सकता। अपने दिमाग में अपने गोल या लक्ष्य को साफ-साफ देखें। आप जिस किसी भी फील्ड में हैं, अपने फील्ड के टॉप के लोगों के साथ मिलना-जुलना शुरू करें और उनसे अपनी फील्ड की बातें सीखें। जीवन में हर चीज के लिए हम खुद ही जिम्मेदार हैं, इसलिए दूसरों के ऊपर ब्लेम लगाना या इल्जाम लगाना बंद कर दें। अगर आप भी सही फैक्ट्स जानकर अपनी लाइफ चेंज करना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए डाउनलोड लिंक पर जाकर कुकू एफएम ऐप इंस्टॉल कर how not to be wrong की बुक समरी सुन सकते हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको Factfulness Book पर बना ये वीडियो पसंद आया होगा। मैं जल्दी आपके लिए एक नया लाइफ चेंजिंग वीडियो लेकर आऊंगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। आपका समय शुभ हो।